नमस्कार दोस्तो मेरा नमें संदीप आप देख रहे हो सेंडी डूबा चैनल दोस्तो आज इस वीडियो में मैं यह डबल आइसी वाला गेन बुष्टर सार्किट बोर्ड लेकर आ चुका हूँ दोस्तो आप लोगों के लिए और यह जो आइसी है दोस्तो यह दो आइसी टी TL02 है इसके बदले में आप लोग यहां पर 4558 IC भी लगा सकते हो या फिर TL072 या फिर एनी 5532 ठीक है यह डबल आइसी गेन बुष्टर सरकिट है यहां पर दोस्तो ब्रीज रेक्टिफियर बना हुआ है और यहां पर कैपासिटर भी लगा हुआ है दोस्तो और यह हमारा गेन आप लोग को दिखाऊंगा और यह जो बोड़ है दोस्तो यह सभी बोड़ का रिवीव में बाद में करूंगा पहले मैं आप लोग को यहां पर दोस्तो दिखा देता हूँ यह पर मैंने 909 750000-170 मिलयंप्यार का टेंसर मा लिया है तो दोस्तो यह पर मैंने 88.2 वो 89 वाड़ा लगा नहीं है ठीक है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मेरा जो supply है वो 909 है ठीक है बहुती कम supply है इसी सरी में चला के आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों यह चल जाएगा दोस्तों मैंने टेस्ट किया है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर मैंने कोई रेगुलेटर आयसी लगाया नहीं है 88.2 या फिर 89.15 या फिर 88.15 ठीक है तो चलिए मैं अभी आप लोगों को इसको टेस्ट करके दिखा दे रहा हूँ इसका साउंड सुना दे रहा हूँ काम कर रहा है की नहीं उसके बाद दोस्तों बोट को उभर विव दिखाऊंगा मैं आप लोगों को इसका प्राइस भी बताऊंगा और इसका अगर आप लोग पीसी भी लेना चाते हो बो भी मिल जाएगा आप लोगों को ठीक है तो चलिए दोस्तों यहां पर मैं पहले चेक करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ देख सकते हो दोस्तों बड़िया तरीक से वाग कर रहा है रही है तोस्तों को इभी आम नहीं है दोस्तों कर दो कर दो थीक है दोस्तो बड़िया थनिक से यह वार्क कर रहा है तो दोस्तो चलिए मैं अभी इश का जो उभर्वियु है वो आप लोगों को दीखा दे रहा हो ठीक है पो दोस्तो फाइनली यहाँ पर मेरा इसका जो कानेशन है वो मैंने निकाल लिया है दोस्तो ठीक है यहां पर दोस्तो 88 12 लगेगा और यहां पर 89 12 यहां फिर 15 और यहां पर दोस्तो हमारा audio input होगा right left ground और यहां पर से दोस्तो right left ground output है ठीक है और यहां पर दोस्तो हमारा 120 12 AC supply है दोस्तो यह एक ampere तक अप्रोग इस board में दे सकते हो ठीक है पीछे की साइट पर कुछ इस तरीके से दोस्तो देखने को मिल जाता है यह board ठीक है और यहां पर दोस्तो मैंने TL082 IC लगा है ठीक है यह भी TL082 है श्री दोस्तो यह TL072 है यह बाला कोई फरक नहीं पड़ता है दोस्तो क्योंकि दोस्तो यह दोनों सेम है ठीक है और यहां पर दोस्तो यह हमारा एक PCB है ठीक है जो की बना हुआ है दोस्तो PCB यह कुछ इस तरीके का अगर आप लोग PCB लेना चाते हो इस PCB का जो प्राइस है दोस्तो वो 250 रुपे है delivery charge एक सो रुपे अलग से ठीक है मातलब साड़े तीन सु रुपे इस बोट का प्राइस है साड़े तीन सु रुपे यह सीब यह बोट का और अगर आप लोग यह component लगा के खडिते हो दोस्तो तो यहां पर आ दोस्तो आप लोगोंको इस बोट का जो प्राइस है बो साड़ 400 रुपे लगेगा delivery charge 50 रुपे लगेगा टोटल कुल मिला का 500 रुपे इस बोट का प्राइस है दोस्तो ठीक है तो दोस्तो वीडियो में बस इतना ही था मैंने आप लोगोंको दिखा दिया दोस्तो डबल ऐसी बाला gain booster circuit ठीक है बड़िया तरीके से काम कर रहा है यह तो चे अगले वीडियो में टाटा